दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे HDFC bank के women savings account के बारे में। HDFC का ये जो women savings account है ये स्पेशली वुमेन्स के लिए डिजाइन किया गया है। इस अकाउंट में आपको बहुत सारे एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलता है जो कि आपको अदर सेविंग्स अकाउंट में देखने को नहीं मिलता है एक वुमेन्स के लिए। तो आज की इस वीडियो में हम इसके बारे में पूरे डिटेल में बात करेंगे, जानेंगे इस अकाउंट के बारे में एक एक फीचर्स, बेनिफिट और चार्जेस के बारे में। और वीडियो के अंत में मैं आपको ये भी बताऊंगा आपको ये अकाउंट ओपन करना चाहिए या फिर आपके पास कोई अदर बेटर ऑप्शन अवेलेबल है या फिर नहीं। दोस्तों तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी देख रहे हैं Techy Finance यूट्यूब चैनल। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इस अकाउंट के मेन बेनिफिट्स के बारे में। दोस्तों आपको इस अकाउंट के साथ 25 पेजेस का एक चेकबुक हर 6 महीने के इंटरवल में यानी कि हाफ ईयरली देखने को मिलता है। यानी कि आपको टोटल एक साल में 50 पेजेस का चेकबुक मिलेगा, दो बार 25 पेजेस और 25 पेजेस करके। दोस्तों इस अकाउंट के साथ आपको स्पेशली डिजाइन किया हुआ easy shop women's advantage debit card मिलता है जो कि HDFC bank ने उनके खास women savings account के लिए ही डिजाइन किया है। इस डेबिट कार्ड के साथ आपको बहुत सारे एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलते हैं जिसके बारे में हम वीडियो में थोड़ा आगे बात करेंगे। दोस्तों अगर आप HDFC bank के women savings account के साथ डीमैट अकाउंट भी ओपन करते हो तब आपको फर्स्ट ईयर का जो एनुअल फीस है और जो फोलियो मेंटेनेंस चार्जेस है इसके ऊपर आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा, ये आपके लिए वेव अप होगा। HDFC bank आपको फर्स्ट ईयर फ्री में एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस और फोलियो चार्जेस का डीमैट अकाउंट आपको प्रोवाइड करेगा, लेकिन ये बेनिफिट आपको सिर्फ फर्स्ट ईयर के लिए ही एप्लीकेबल होगा। दोस्तों इस अकाउंट के साथ आपको प्रेफरेंशियल रेट्स मिलेगा लोन के ऊपर। अगर आप लोन लेते हो तब आपको उसके ऊपर आपके इस अकाउंट के बेसिस पे, आपके ट्रांजैक्शन हिस्ट्री, आपके सिविल हिस्ट्री के बेसिस पे आपको चीपर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बैंक आपको लोन प्रोवाइड करेगा। दोस्तों जैसे कि अगर आप इस अकाउंट के साथ कोई भी टू व्हीलर लोन लेते हो तब आपको बैंक उसके ऊपर उसके प्रोसेसिंग फीस के ऊपर अप टू 50% का डिस्काउंट प्रोवाइड करेगा। दोस्तों आपको अप टू 3.5% के लोअर रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ आप लोन मिल सकता है। ये डिपेंड करेगा आपके सिविल हिस्ट्री और आपके ट्रांजैक्शन हिस्ट्री के ऊपर। आपको आप जिस व्हीकल को खरीद रहे हो उस टू व्हीलर का up to 90% on road price तक बैंक आपको लोन प्रोवाइड करेगा। दोस्तों इस अकाउंट के साथ अगर आप ऑटो लोन लेते हो तब आपको उसके ऊपर अप टू 7 इयर्स का टेन्योर देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर आप इस अकाउंट के साथ लॉकर रेंट पे लेते हो तब आपको फर्स्ट ईयर के फीस के ऊपर डायरेक्ट 50% का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। आपको इस अकाउंट को शो करना होगा या फिर आप इस अकाउंट के डेबिट कार्ड को शो करके इस बेनिफिट को अवेल कर सकते हो। दोस्तों इस अकाउंट के साथ आपको भर भर के बहुत सारे Insurance Coverage देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर आप इस अकाउंट के साथ HDFC bank का गिफ्ट प्लस कार्ड लेते हो तब आपको उसके इशुएंस के ऊपर 50% का डिस्काउंट मिलेगा। और अगर आप इस कार्ड को ब्रांच से या फिर ऑनलाइन नेट बैंकिंग से 5000 या फिर उससे ऊपर का टॉप अप करवाओगे तब भी उसके ऊपर आपको 50% का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। दोस्तों इस अकाउंट के साथ आपको एक्सक्लूसिव शॉपिंग डिस्काउंट और बेनिफिट सिलेक्टेड ब्रांड्स के ऊपर देखने को मिलेगा स्मार्ट बाय पोर्टल को यूज करके। इस अकाउंट के साथ आपको फोर कैश ट्रांजैक्शन या फिर अप टू टू लाख का कैश ट्रांजैक्शन पर मंथ बिल्कुल फ्री में देखने को मिलता है। इस अकाउंट के साथ आप मनी मैक्सिमाइजर को यूज करके ऑटो स्वीप फैसिलिटी ऑन कर ज्यादा इंटरेस्ट रेट ले सकते हो इस अकाउंट के साथ, जो कि एक सर्टेन पीरियड ऑफ अमाउंट के बैलेंस के ऊपर आपका जितना भी होगा वो ऑटोमेटिकली एफडी में कन्वर्ट हो जाएगा, जिसके ऊपर आपको एफडी के जैसा ही रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। और जब आपका बैलेंस को निकालने का जरूरत होगा वो ऑटोमेटिकली एफडी ब्रेक होके आ जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं इस अकाउंट के साथ मिलने वाले exclusive easy shops women's advantage debit card के बारे में। इस डेबिट कार्ड का आपको डेली विड्रॉल लिमिट मिलेगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज का, आपको शॉपिंग लिमिट मिलेगा अप टू टू लाख रुपीज का। आपको इस डेबिट कार्ड के साथ first five transaction financial transaction HDFC bank के एटीएम के ऊपर देखने को मिलेगा दोस्तों। और अदर बैंक के एटीएम्स के ऊपर अगर आप टॉप सिक्स मेट्रो सिटीज यानी कि मुंबई, न्यू दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता, बेंगलुरु और हैदराबाद में रहते हो तब आपको फर्स्ट थ्री फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन आपको अदर बैंक के एटीएम्स के ऊपर फ्री रहेगा। और अगर आप इन फाइव सिटीज को छोड़ के किसी अदर सिटीज में रहते हो तब आपके लिए फर्स्ट फाइव ट्रांजैक्शन बिल्कुल फ्री में देखने को मिलेगा दोस्तों। दोस्तों अगर आप इस डेबिट कार्ड के ऊपर किसी भी बिल को ऑटोमेटिक पे में रजिस्टर करवाओगे तब आपको उसके ऊपर फाइव परसेंट का कैशबैक मिलेगा। आपको एक साल में मैक्सिमम वन थाउजेंड एट हंड्रेड का कैशबैक मिल सकता है इस ऑफर को यूज करके, और ये आपका फर्स्ट ईयर के लिए वैलिड रहेगा जिस दिन से आप बिल को रजिस्टर करोगे उस दिन से। दोस्तों ये जो कैशबैक अमाउंट है आप इसको वाउचर्स में रिडीम कर सकते हो। Flipkart, Amazon, Myntra, Big Basket, Puma, Big Bazaar, Epic One, Docubay, Amazon Prime, Zomato, Swiggy और अपोलो फार्मेसी का वाउचर में आप इस कैशबैक अमाउंट को रिडीम कर सकते हो दोस्तों। इस डेबिट कार्ड के साथ अगर आप HDFC bank के स्वाइप मशीन होने वाले किसी भी पेट्रोल पंप पे जाके पेट्रोल खरीदोगे तब आपको उसके ऊपर कोई भी फ्यूल सरचार्जेस नहीं लगेगा दोस्तों। इस डेबिट कार्ड के साथ आपको डेबिट कार्ड ईएमआई मिलेगा। ये आपका प्री अप्रूव बेसिस पे होगा। अगर आपको ऑफर आता है प्री अप्रूव बेसिस पे तभी आपको मिलेगा। ये सारे कस्टमर्स के लिए नहीं है दोस्तों। कुछ सिलेक्टेड कस्टमर्स जो कि इस अकाउंट को यूज करके ज्यादा ट्रांजेक्शन करेगा या फिर क्वालिटी ट्रांजेक्शन करेगा उनको ये ऑफर मिल सकता है। दोस्तों ये ऑफर मिलने पर आप डेबिट कार्ड से ईएमआई बनवा सकते हो फाइव थाउजेंड या फिर उससे ज्यादा अमाउंट वाले प्रोडक्ट्स का जिनको आप इस डेबिट कार्ड को यूज करके खरीदोगे दोस्तों। ये आपको एसएमएस करके चेक करना होगा। दोस्तों एसएमएस का फॉर्मेट अभी स्क्रीन के ऊपर जो शो कर रहा है इस फॉर्मेट को यूज करके आप HDFC bank को एसएमएस करके चेक कर सकते हो आपको डेबिट कार्ड ईएमआई मिला है या फिर नहीं। दोस्तों इस डेबिट कार्ड के साथ आपको पेजैप और स्मार्ट बाय को यूज करके ट्रांजैक्शन के ऊपर फाइव परसेंट का कैशबैक देखने को मिलेगा।
अब बात करते हैं इस कार्ड के रिवॉर्ड सिस्टम के बारे में। दोस्तों, इस कार्ड को यूज करके telecom, utility, grocery, supermarket, restaurant, apparel और एंटरटेनमेंट कैटेगरी के ऊपर स्पेंड करने पर आपको हर एक दो सौ रुपए के स्पेंड के ऊपर एक कैशबैक पॉइंट देखने को मिलेगा। दोस्तों, पूरे महीने में आप इस ऑफर को यूज करके सेवन फिफ्टी रुपीज का कैशबैक जनरेट कर सकते हो। इन एक एक कैशबैक पॉइंट का वैलिडिटी रहता है वन साल या फिर ट्वेल्व मंथ्स का। दोस्तों दोस्तों मैंने आपको जितने सारे कैटेगरीज बताए, इन सारे कैटेगरीज को छोड़ के अदर किसी भी स्पेंड के ऊपर आपको कोई भी कैशबैक पॉइंट देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों। और दोस्तों, ये अकाउंट और डेबिट कार्ड के ऊपर time to time seasonal offers चलता ही रहता है। आपको सेशनल ऑफर चेक करने के लिए एच डी एफ सी के पोर्टल में रेगुलरली लॉग इन करके देखना पड़ेगा। दोस्तों, बात करें इस कार्ड और अकाउंट के साथ मिलने वाले इंश्योरेंस कवरेज के बारे में, तो इस अकाउंट और कार्ड के साथ आपको एक्सीडेंटल डेथ कवरेज का प्रोटेक्शन मिलेगा टेन लाख का, आपको एक्सीडेंटल हॉस्पिटलाइजेशन कवर मिलेगा वन लाख का, आपको डेली कैश अलाउंस हॉस्पिटल में एडमिट होने के बाद मिलेगा one thousand rupees per day का, आपको मैक्सिमम टेन डेज का बेनिफिट मिल सकता है पूरे साल में कोई भी एक्सीडेंट के ऊपर अगर आप हॉस्पिटल में एडमिट हो गए तब इस डेली कैश अलाउंस इंश्योरेंस को यूज करके। दोस्तों, ये जो अकाउंट है इसका जो फर्स्ट अकाउंट होल्डर होगा उनका डेबिट कार्ड यानी कि जो फर्स्ट वुमेन अकाउंट होल्डर होगा उनके डेबिट कार्ड को यूज करके आपको हर एक तीन महीने के इंटरवल में एक पीओएस ट्रांजैक्शन यानी कि पॉइंट ऑफ सेल ट्रांजैक्शन किसी भी मर्चेंट के ऊपर करना होगा इन तीनों इंश्योरेंस कवरेजेस को एक्टिवेट रखने के लिए। दोस्तों, इस कार्ड के साथ आपको पर्सनल एक्सीडेंटल डेथ कवरेज का प्रोटेक्शन मिलेगा फाइव लाख रुपीस का। रेल, रोड और एयर तीनों कैटेगरी में आपको ये जो पर्सनल एक्सीडेंटल डेथ कवर है ये देखने को मिलेगा। दोस्तों, आपको इस इंश्योरेंस कवरेज को एक्टिवेट रखने के लिए ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन इस डेबिट कार्ड को यूज करके हर एक थर्टी डेज के इंटरवल में एक ट्रांजैक्शन करना ही होगा इस इंश्योरेंस कवरेज को एक्टिवेट रखने के लिए। आपको इस डेबिट कार्ड के साथ इंटरनेशनल एयर कवरेज मिलेगा ट्वेंटी फाइव लाख का, लेकिन आपको इस इंश्योरेंस कवरेज को पाने के लिए आपका जो एयर टिकट है वो इसी कार्ड से बुक करना होगा। दोस्तों, आपको फायर एंड बर्गलरी का प्रोटेक्शन मिलेगा टू लाख रुपीस का। अगर आप कोई भी आइटम को परचेस करोगे इस डेबिट कार्ड के ऊपर यूज करके तब आपको ये बेनिफिट देखने को मिलेगा। आपको 48 आवर्स के अंदर बैंक को ये रिपोर्ट करना पड़ेगा। दोस्तों, इस डेबिट कार्ड और अकाउंट के साथ आपको लॉस्ट चेक इन बैगेज का कवरेज मिलता है दो लाख रुपीस का। इस इंश्योरेंस कवरेज को एक्टिवेट रखने के लिए आपको जिस डेट पे ये हुआ है उससे तीन महीने पहले या फिर आपको हर एक तीन महीने के इंटरवल में इस डेबिट कार्ड को यूज करके किसी भी एक चीज को परचेज करना होगा ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन, तभी आपका ये इंश्योरेंस कवरेज एक्टिवेट रहेगा और आपको जीरो लॉस्ट कार्ड लायबिलिटी का कवर मिलेगा अप टू फोर लाख रुपीज का। बात करें इस अकाउंट के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, तो इस अकाउंट को ओपन करवाने के लिए आपको एक वुमेन होना होगा।
आप सिंगल या फिर जॉइंटली इस अकाउंट को ओपन कर सकते हो। आप इंडियन हो या फिर एनआरआई हो तब भी आप इस अकाउंट को ओपन कर सकते हो, लेकिन टर्म्स एंड कंडीशंस ऐसा है कि आपको बस वुमेन होना होगा। दोस्तों अगर आप आपके सन या फिर आपके हस्बैंड के साथ ये अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो फर्स्ट होल्डर आपको रहना होगा, तभी आप इस अकाउंट को ओपन कर सकते हो, क्योंकि फर्स्ट होल्डर वुमेन होने के बाद ही आपको ये account HDFC bank provide करेगा। बात करें इस अकाउंट के मेंटेनेंस और ओपनिंग बैलेंस के बारे में, अगर आप मेट्रो या फिर अर्बन एरिया से हो तब आपको टेन थाउजेंड का ओपनिंग डिपॉजिट और टेन थाउजेंड का मेंटेन करना होगा। और अगर आप सेमी अर्बन या फिर रूरल ब्रांचेस में अकाउंट ओपन करोगे तब आपको फाइव थाउजेंड का ओपनिंग डिपॉजिट और फाइव थाउजेंड आपके अकाउंट में मेंटेन करना पड़ेगा। दोस्तों अगर आप मेंटेन नहीं करोगे तब आपको उसके ऊपर नॉन मेंटेनेंस का चार्जेस लगेगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस अकाउंट के साथ आने वाले फीस एंड चार्जेस के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस अकाउंट के नॉन मेंटेनेंस चार्जेस के बारे में। दोस्तों अगर आप मेट्रो या फिर अर्बन ब्रांचेस में अकाउंट खोलोगे आपका मिनिमम टेन थाउजेंड का बैलेंस रहना चाहिए अकाउंट में, और ये नहीं होता तब आपको नॉन मेंटेनेंस का चार्जेस लगेगा। अगर आपका बैलेंस सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड या फिर उससे अबव है लेकिन टेन थाउजेंड से कम है तब आपको वन फिफ्टी रुपीज का चार्जेस लगेगा। और अगर आपका अकाउंट बैलेंस फाइव थाउजेंड से सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के बीच में है तब आपको थ्री हंड्रेड का चार्जेस लगेगा। और अगर आप रूरल या फिर सेमी अर्बन ब्रांचेस में अकाउंट ओपन करोगे तब आपको वहाँ पे फाइव थाउजेंड मेंटेन करना होगा। दोस्तों अगर आपका अकाउंट बैलेंस टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड से फाइव थाउजेंड के बीच में है तब आपको, अगर आप सेमी अर्बन या फिर रूरल ब्रांचेस में हो आपका अकाउंट, तब आपको वन फिफ्टी रुपीज का चार्जेस लगेगा। और अगर आपका अकाउंट मेट्रो या फिर अर्बन ब्रांचेस में है तब आपको फोर फिफ्टी रुपीज का चार्जेस लगेगा। अगर आपका बैलेंस टू थाउजेंड फाइव hundred rupees से कम है तब आपको, अगर आप सेमी अर्बन या फिर रूरल ब्रांचेस में हो तब आपको थ्री हंड्रेड का चार्जेस लगेगा। और अगर आपका मेट्रो या फिर सेमी अर्बन ब्रांचेस में अकाउंट है तब आपको सिक्स हंड्रेड का फ्लैट चार्जेस लगेगा। दोस्तों इस अकाउंट के साथ आपको जो फ्री चेकबुक्स मिलता है उनको अगर आप खत्म करके दूसरा चेकबुक यानी कि एडिशनल चेकबुक लोगे तब आपको हर एक ट्वेंटी फाइव लीव्स के चेकबुक के लिए हंड्रेड रुपीज का चार्जेस लगेगा। लेकिन अगर आप सीनियर सिटीजन हो तब आपको सिर्फ सेवेंटी फाइव रुपीज का चार्जेस लगेगा। आपको इस अकाउंट के साथ जो फ्री कैश ट्रांजैक्शन मिलता है वो अगर आप खत्म कर देते हो तब उसके ऊपर आपको चार्जेस लगेगा। जैसे कि आपको हर एक वन थाउजेंड के डिपॉजिट के लिए फाइव रुपीज का चार्जेस लगेगा, लेकिन आपको मिनिमम एक ट्रांजेक्शन में वन फिफ्टी रुपीज का चार्जेस लगेगा ही। दोस्तों इस अकाउंट के साथ आपको थर्ड पार्टी लिमिट मिलता है twenty five thousand rupees per day का, उसके ऊपर आपको कैश ट्रांजैक्शन जैसा ही चार्जेस लगेगा। बात करें इस डेबिट कार्ड के चार्जेस के बारे में तो इस डेबिट कार्ड का चार्जेस है टू फिफ्टी रुपीज पर ईयर। दोस्तों दोस्तों अगर ये रिप्लेस करवाते हो आप और ये डैमेज हो जाता है तब आपको फ्री में रिप्लेस हो जाएगा, लेकिन अगर आपका डेबिट कार्ड खो जाता है तब आपको टू हंड्रेड रुपीज का चार्जेस लगेगा। दोस्तों दोस्तों आपको जो फ्री एटीएम ट्रांजेक्शन मिलता है अगर आप उनको खत्म कर देते हो उसके बाद आप ट्रांजेक्शन करोगे तब आपको हर एक फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के लिए twenty one rupees plus taxes, और अगर आपका नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन होगा तब आपको eight point five rupees plus taxes लगेगा। दोस्तों दोस्तों फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन वो होता है जिसमें आप बैलेंस विड्रॉल करते हो, और नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन होता है अगर आप बैलेंस चेक करते हो, मिनी स्टेटमेंट निकालते हो, वो नॉन फाइनेंशियल कैटेगरी में गिना जाता है। दोस्तों दोस्तों मैंने आपको जो सारे चार्जेस बताए, ये चार्जेस के ऊपर आपको 18% का जीएसटी अलग से देना पड़ेगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं आपको ये अकाउंट ओपन करना चाहिए या फिर नहीं। अगर आप एक वुमेन हो तब आपको डेफिनेटली इस अकाउंट को ओपन करना चाहिए। आपको इस अकाउंट के साथ जो बेनिफिट फीचर्स मिलता है वो इस रेंज के हिसाब से कोई भी बैंक अकाउंट आपको प्रोवाइड नहीं कर सकता दोस्तों। तो आप डेफिनेटली इस अकाउंट को ओपन कर सकते हो दोस्तों, और ये अकाउंट मेरी तरफ से बिल्कुल रिकमेंडेड सेविंग्स अकाउंट है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, नीचे कमेंट्स में बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। और अगर आपका कोई भी क्वेरीज या फिर सजेशन है इस टॉपिक से रिलेटेड या फिर इस चैनल से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। और इसी तरह के finance related quality videos Hindi में देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।